नमस्कार, जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। शुरुआत करेंगे आज फिर से हम एक अपने नए टॉपिक की। यह टॉपिक आपका विज्ञान विषय का काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है और अगर बात करी जाए इस टॉपिक की तो बहुत सारे क्वेश्चन इस टॉपिक से हम सबकी परीक्षा में बनते हैं। आज हम लोग ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जहां से बनने वाले क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण होते हैं, काफी जरूरी होते हैं। साथियों, लगातार हम लोगों ने प्रीवियस में क्लासेस अपनी अटेंड करी हैं और ये निःशुल्क प्रोग्राम आप सभी के लिए बहुत सार्थक होते जा रहा है। मैं देख रहा हूं लगातार कि कुछ बच्चे रेगुलर लाइव रहते हैं, रेगुलर वो पढ़ते हैं, और लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास शायद समय नहीं होता है क्लास अटेंड करने का। तो खैर, जब भी टाइम मिलेगा तो पढ़-, पढ़िएगा जरूर से आप सभी लोग। लेकिन देखो, बिना पढ़े अगर आप ऐसा एक्सपेक्ट करेंगे कि सिलेक्शन आपका हो जाएगा, बिना पढ़े नौकरी मिल जाएगी, तो कहीं ना कहीं ये बहुत ही आपकी जो है गलत सोच है। ये ऐसा कभी संभव नहीं होगा, ठीक है ना। वैसे भी एसएससी के प्लेटफॉर्म पर आप जानते हैं एसएससी के बहुत सारे बच्चे हैं जो तैयारी करते हैं। ऑल इंडिया लेवल पर इसका एग्जामिनेशन होता है, इसीलिए कहीं ना कहीं आप बहुत भाग्यशाली होंगे अगर आपका इसमें सिलेक्शन होगा। भाग्यशाली आप तब हो सकते हैं कि जब आप बड़ी मेहनत करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि भाग्य भी हमेशा सूरवीरों का ही साथ देता है और भाग्य कभी भी कायरों का साथ नहीं देता। तो पूरी मेहनत से, पूरी निष्ठा से, पूरी ईमानदारी से लग जाइए, अच्छे से पढ़ाई करिए, तभी जाकर के कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन होने वाला है, तभी आपका भाग्य जागने वाला है। साथियों, आज हम बात करेंगे जिस टॉपिक के बारे में, और टॉपिक क्या है, वह टॉपिक है साइटोलॉजी। साथियों, टॉपिक क्या है? टॉपिक दोस्तों है साइटोलॉजी। अगर बात करी जाए इस टॉपिक की तो आखिर हम किसको कहते हैं साइटोलॉजी? तो इसको आप कहेंगे कोशिका विज्ञान या कोशिका का अध्ययन। साथियों, कोशिका विज्ञान, कोशिका का अध्ययन, सेल बायोलॉजी आखिर क्या होता है ये कोशिका, और क्या होती है सेल, और क्या होते हैं साइटोलॉजी, हम इन सब के बारे में आइए शुरुआत करते हैं। साथियों, अगर बात की जाए यहाँ पर साइटोलॉजी के बारे में तो ध्यान से आप देखिए, अच्छे से आप समझिए। जैसे कोई भी शब्द होता है तो वह दो, दो शब्दों से मिलकर के बना होता है। यहां देखिए, यहां पर भी दो शब्द है, एक है साइटो और एक है लॉजी। तो साइटो और लॉजी यहां दोस्तों दो शब्द हैं। तो साइटो का मतलब क्या होगा और लॉजी का मतलब क्या होगा? देखिए यहां पर जो साइटो शब्द है साथ ही इसका मतलब होता है सेल, और लॉजी आया हुआ है ग्रीक भाषा के लोगोस से। तो सेल एंड लोगोस दो शब्द यहां पर देखिए बन चुके हैं। जो सेल है, सेल और लॉगोस। अच्छा, आप देखते होंगे फिल्मों में कहते हैं, फिल्मों में कहते हैं कि मुजरिम को सेल नंबर पंद्रह में बंद कर दो, सेल नंबर बीस में बंद कर दो। तो आखिर ये सेल होता क्या है, आखिर सेल किसे कहते हैं? तो सेल उस बहुत बड़ी जेल का, बहुत बड़ी बिल्डिंग का एक छोटा सा जो भाग होता है, जो छोटा सा हिस्सा होता है ना, उसी को हम सेल कहते हैं दोस्तों। उसी को क्या कहते हैं? उसी को हम सेल कहेंगे। तो सेल का मतलब होता है उस जेल का एक छोटा सा भाग, स्मॉलेस्ट पार्ट। ओके दोस्तों, क्या बोलते हैं? कहते हैं जेल का, जेल का वह जो है स्मॉलेस्ट पार्ट। तो यहां पर कहेंगे स्मॉलेस्ट पार्ट, स्मॉलेस्ट पार्ट। और यहां जो लोगोस है इसका मतलब होता है स्टडी, स्टडी। स्मॉलेस्ट पार्ट का मतलब होता है सूक्ष्मतम भाग, तम भाग, और स्टडी का मतलब होता है अध्ययन। तो सूक्ष्मतम भाग का अध्ययन, आखिर किसके सूक्ष्मतम भाग का अध्ययन, आखिर किसके सूक्ष्मतम भाग का अध्ययन, यहां पर यह प्रश्न भी बन रहा है। साथियों कहते हैं सूक्ष्मतम भाग का जो अध्ययन है उसको हम साइटोलॉजी कहते हैं। तो आखिर किसके सूक्ष्मतम भाग का अध्ययन? सजीवों के शरीर के। क्योंकि आप जानते हैं कि धरती पर जितने भी प्राणी हैं, धरती पर जितने भी प्राणी हैं, सबका शरीर किसी न किसी इकाई से बना है। सजीव ही नहीं बल्कि जो निर्जीव वस्तुएं होती हैं उनमें भी कोई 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 न कोई इकाई भाग होता है दोस्तों। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर जो नॉन लिविंग, जो non living, non living things होती हैं साथियों, ये कैसे बनती हैं? तो ये बनती हैं अणुओं से। साथियों कैसे बनती? अणुओं से, मॉलिक्यूल से बनती है दोस्तों। अणु कैसे बनते हैं दोस्तों? परमाणु से बनते हैं। अणु बनते हैं परमाणुओं से। साथियों परमाणु कैसा कैसे बनता है? तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से बनता है। तो निर्जीव वस्तुओं का भी इकाई भाग है अणु परमाणु। जैसे कि अगर साथियों मैंने यहां पर एक रेखा खींच दी, एक रेखा, तो इस रेखा का निर्माण कैसे हुआ है? तो आप ये बताना कि रेखा का निर्माण छोटे-छोटे बिंदुओं से हुआ है। दोस्तों कैसे हुआ है? छोटे-छोटे बिंदुओं से हुआ है। इसका मतलब जो रेखा ये खींची गई है, इस रेखा का इकाई भाग क्या हुआ? इस रेखा का इकाई भाग बिंदु हो गया दोस्तों। क्या हो गया? बिंदु हो गया है। इस रेखा में दोस्तों इकाई भाग क्या है? बिंदु है, ठीक है ना। तो यहां पर देखिए हर एक वस्तु में कोई ना कोई इकाई भाग होता है। साथ ही यहाँ जो रेखा है इसका इकाई भाग साथियों बिंदु हो गया। जैसे एक घर है साथियों, इस घर का निर्माण कैसे होता है? ये घर बनता है छोटी-छोटी ईंटों से। साथियों घर बनता है छोटी-छोटी ईंटों से।
तो साथियों जो ये घर बना है कैसे बना है? ये छोटी छोटी ईंटों से बना हुआ है। इसका मतलब इस घर का इकाई भाग दोस्तों क्या हो गया? वो ईंट हो गई है। अब इतना सोचो, अगर बिंदु निकाल दें तो रेखा बनेगी? कभी नहीं बनेगी। अगर ईंटें निकाल दे तो मकान बनेगा दोस्तों? कभी नहीं बनेगा। आप गेस करिए, आप सोचिए, एनालाइज करिए कि जो बहुत बड़े बड़े देश बनते हैं वो छोटे छोटे राज्यों से बनते हैं, जो राज्य होते हैं छोटे छोटे जिलों से बनते हैं, जो जिले होते हैं छोटे छोटे गांव से बनते हैं, जो गांव होते हैं छोटे छोटे घर और परिवार से मिलकर के बने होते हैं। तो यहाँ संगठन कोई भी हो, प्रत्येक संगठन का कोई ना कोई इकाई भाग होता है। जैसे कि देश का इकाई भाग राज्य है, राज्य का इकाई भाग जिला है, जिले का इकाई भाग गांव है, गांव का इकाई भाग घर और परिवार है। इस रेखा में इकाई भाग बिंदु और इस मकान का इकाई भाग ईंट है। ठीक उसी प्रकार निर्जीव के वस्तु, निर्जीव वस्तुओं में इकाई भाग अणु और परमाणु होता है। और ऐसे ही सजीवों के शरीर में दोस्तों क्या होता है, कोई ना कोई इकाई भाग होता है। और सजीवों के शरीर के इसी इकाई भाग को दोस्तों हम क्या कहते हैं, सजीवों के शरीर के इसी इकाई भाग को साथियों हम कोशिका कहते हैं। दोस्तों क्या कहते हैं, कोशिका कहते हैं। अब यहाँ साथियों ध्यान से आप देखिए, जो कोशिकाएं होती हैं वो सजीवों के शरीर का इकाई भाग होती हैं। तो हम कह सकते हैं साथियों, यहाँ देखिए पॉइंट दोस्तों, हम पॉइंट मेंशन कर सकते हैं कि कोशिकाएं क्या होती हैं। दोस्तों कोशिकाएं क्या होती हैं, बस खाली दोस्तों इतना बोलना है, जो कोशिकाएं होती हैं ये सजीवों के शरीर का इकाई भाग दोस्तों होती हैं। क्लियर दोस्तों क्या बोलेंगे, कहेंगे कि कहेंगे कि सजीवों के शरीर की क्या होगी, सजीवों के शरीर का, के शरीर की मूलभूत इकाई, यानी कि fundamental units of living organism कहेंगे, fundamental fundamental units of living living organism. साथियों किसको हम कहते हैं, ये हम कहते हैं सेल को, ये हम कहते हैं कोशिकाओं को। और साथियों इसी को हम क्या बोलते हैं, कहते हैं building blocks of body, building blocks of body, building blocks of body. तो ये नाम भी किसका है साथियों, ये नाम भी हम कहते हैं सेल का। साथियों ये नाम भी सेल का होता है, बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ बॉडी हम कोशिका को ही कहते हैं। अब देखिए अगर यहां इसको हम समझे तो दोस्तों कोशिकाओं को हम मूलभूत इकाई कहेंगे और कोशिकाओं को, सेल को हम सजीवों के शरीर की रचनात्मक और कार्यात्मक मतलब स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट भी कहते हैं। तो कोशिकाओं को सजीवों के शरीर की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट भी कहा जाता है। साथ ही यहाँ पर मेरी बात को ध्यान से आप समझिए। तो कह रहे हैं कि सजीव, उस कह रहे हैं जो कोशिकाएँ होती हैं, कोशिकाएँ सजीवों के शरीर की फंक्शनल, तो क्या होती हैं? सजीवों के शरीर की फंक्शनल और स्ट्रक्चरल और रचनात्मक इकाई है। कैसे? मतलब ये कह रहा है कि फंक्शनल का मतलब यह है फंक्शन होने वाला, जो हमारी बॉडी में जितना फंक्शन होता है सारे फंक्शन को कौन करता है? सारे फंक्शन करता है कोशिकाएँ। और स्ट्रक्चरल मतलब होता है जो बॉडी की रचना हो रही है, जो बॉडी का फॉर्मेशन, जो बॉडी के अंग बन रहे हैं, ये सभी कोशिकाओं से बने हुए होते हैं। तो कह रहा है कि कोशिकाएँ सजीवों के शरीर की कार्यात्मक एवं रचनात्मक इकाई है। सजीवों, कोशिकाएँ सजीवों के शरीर की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट्स होती हैं। कैसे होती हैं ये हमको जानना है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कैसे कोशिकाएँ फंक्शनल यूनिट होती हैं, कैसे कोशिकाएँ कार्यात्मक इकाई होती हैं। साथियों आप सबको पता होगा कि हमारी बॉडी के अंदर, हमारी <clears throat> हमारी बॉडी के अंदर कई ट्रिलियन कोशिकाएँ हैं दोस्तों। हमारी बॉडी के अंदर ट्रिलियन कोशिकाएँ हैं, मतलब इतनी कोशिकाएँ कि हम उसको काउंट नहीं कर सकते हैं। असंख्य कोशिकाओं से, असंख्य छोटी-छोटी कोशिकाओं से हमारे शरीर का निर्माण हुआ है। अगर मैं आप सभी से कोशिकाओं की बात करूँ तो हम अगर एक बार छींक देते हैं ना तो लाखों कोशिकाएँ मर जाती हैं, लेकिन जैसे ही आराम करते हैं फिर कोशिकाएँ बन जाती हैं। तो कह रहा है कि जो कोशिका है हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी का प्रत्येक अंग कोशिका से बना हुआ है। कहते हैं कि कोशिकाएँ बॉडी का की कार्यात्मक इकाई मतलब फंक्शनल यूनिट है, अर्थात जितने भी काम हम लोग कर रहे हैं, मैं बोल रहा हूं, आँखों से देख रहा हूं, कान से सुन रहा हूं, मेरा मन सोच रहा है, मस्तिष्क सोच रहा है, हाथ पैर काम कर रहे हैं, तो ये जितनी भी एक्टिविटी हो रही, जितनी एक्टिविटी आप कर रहे हो, आप बैठे हो ना टुकुर टुकुर देख रहे हो, हाथों से लिख रहे हो, कान से सुन रहे हो, मन पढ़ने में नहीं लग रहा है तो कहीं किसी और के बारे में सोच रहे हो, जितनी भी एक्टिविटी कर रहे हो आप अपनी बॉडी के अंदर, सारी एक्टिविटीज का जो मालिक है वो सेल है, वो कोशिका से ही संभव है। तो शरीर की सभी जो क्रियाएँ हो रही हैं वो कोशिकाओं से ही संभव होती हैं। दोस्तों यहाँ देख कह रहा है कोशिकाएँ क्या होती हैं, ये कार्यात्मक इकाई। आखिर कैसे, आखिर कैसे, हाउ? तो इस पॉइंट को समझने के लिए आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। जैसे साथियों, जैसे कि कोशिकाओं के समूह को हम दोस्तों क्या कहते हैं, ऊतक कहते हैं। तो हमारी बॉडी में असंख्य कोशिकाएँ हैं और कोशिकाओं के इसी समूह को हम टिश्यू कहते हैं। कोशिकाओं के समूह को हम ऊतक कहते हैं, ग्रुप ऑफ सेल। मतलब हमारी बॉडी के अंदर कुछ ऐसी सेल है जिनका ओरिजिन सेम होता है और ऐसी सेल मिल करके सेम फंक्शन भी करती हैं।
जैसे कि जैसे कि आप कहीं परीक्षा देने गए और आपका घर कहाँ है? आपका घर मान लीजिए लखनऊ है। लखनऊ के आप हो और दिल्ली एग्ज़ाम देने गए हो। जब एग्ज़ाम दोस्तों पहुँचते हैं तो वहाँ आपने देखा कि लखनऊ के आ, करीब पंद्रह बीस बच्चे और भी हैं। तो जब लखनऊ के पंद्रह बीस और बच्चों को आपने देखा तो आप उन सारे बच्चों से मिल गए और आपकी बॉन्डिंग उन बच्चों से हो गई। आपकी जो बॉन्डिंग थी उन बच्चों से हो गई। अब आप लोग वहाँ पर आपस में बातचीत करना शुरू कर दिए और पेपर देना शुरू कर दिए। तो आप सबका आप सबका घर कहाँ पर है? लखनऊ। क्या करने गए हो? एग्ज़ाम देने। सब लोग एग्ज़ाम देने गए हो। साथियों, ठीक ऐसे ही होता है जो सेल्स हमारी होती हैं। हमारी सेल में कुछ ऐसी कोशिकाएँ हैं जिनका ओरिजिन प्लेस एक ही स्थान पर होता है और वो मिलकर के एक ही कार्य करती हैं। ऐसी सेल मिलकर के अपना एक ग्रुप बनाती हैं और इन ग्रुप्स को हम कहते हैं टिश्यूज, ऊतकों। दोस्तों, इसको हम बोलते हैं ऊतक। और ऊतक का जो अध्ययन दोस्तों होता है ना, वो होता है हिस्टोलॉजी। इसके जनक है मैलपीजी। ओके दोस्तों, इसके बाद देखिए ऊतक जो है, जो देखो हमारी बॉडी में चार प्रकार दोस्तों ऊतक होते हैं, चार प्रकार दोस्तों। कौन कौन देखिए, हमारी बॉडी में पहला होता है एपिथेलियल टिश्यू। ओके साथियों, इससे क्या बनता है दोस्तों, अगर देखा जाए तो हमारी दोस्तों बॉडी में क्या होता है, हमारी बॉडी में होता है epithelial tissue, epithelial epithelial tissue. Okay दोस्तों, और बॉडी में होता है कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू। साथियों, और हमारी बॉडी के अंदर होता है तंत्रिका ऊतक, नर्व टिश्यू, तंत्रिका ऊतक। साथियों, एक हमारी बॉडी के अंदर होता है पेशी ऊतक, मस्कुलर टिश्यू, मस्कुलर टिश्यू, पेशी ऊतक अर्थात मस्कुलर टिश्यू। दोस्तों, इसको हम कहते हैं संयोजी ऊतक, संयोजी ऊतक, ऊतक। तो चार प्रकार के टिश्यू हमारी बॉडी के अंदर पाए जाते हैं। अगर इन टिश्यू के बारे में बात करूँ साथियों, देखिए इससे क्या बनता है, इससे बनता है बॉडी की लेयर, अर्थात शरीर का आवरण, बॉडी की लेयर, शरीर का आवरण, झिल्ली, और इससे बनती तमाम प्रकार की ग्लैंड्स, जितनी ग्रंथियाँ होती हैं। दोस्तों आगे है कनेक्टिव टिश्यू, इससे बनता है ब्लड, साथ ही इससे बनती है बोन, दोस्तों इससे बनता है लिगामेंट, लिगामेंट। साथ ही इससे बनता है टेंडन, साथ ही इससे बनता है टेंडन। और यहाँ जो आपका तंत्रिका ऊतक है, इससे बनती है तंत्रिकाएं, नर्वस सिस्टम दोस्तों बनता है इससे। अब देखो इसके बाद क्या है, यहाँ दोस्तों क्या है, आगे पेशी ऊतक है, तो इससे बनती है मांसपेशियां, मांसपेशियां। अब बताओ इन सब के अलावा बॉडी में क्या है? हृदय है, मांसपेशी का बना हुआ है, फेफड़ा मांसपेशी का है, लीवर, किडनी, आमाशय सब, छोटी आंत बड़ी आंत सब मांसपेशी का बना हुआ है, जीभ मांसपेशी की, बॉडी के ऊपर दोस्तों क्या है, मांसपेशियां हैं। तो हमारी बॉडी में बचा हुआ क्या है? ब्लड है, यह भी ऊतक से बना हुआ है, बोन है ऊतक से बनी हुई है, लिगामेंट ऊतक से। तो बॉडी का जो हर हिस्सा है वो इन्हीं ऊतकों से बना होता है। आप देखो साथियों, इसका मतलब यह है, कहते हैं कि जो कोशिकाएं दोस्तों होती, कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं, और साथियों ऊतकों से हमारा अंग बनता है। दोस्तों ऊतकों से तो क्या बनता है, हमारा अंग बनता है, ऑर्गन सिस्टम बनता है। जैसे कि हमारे, हमारा लीवर साथियों कैसे बना हुआ है दोस्तों, ये बना हुआ है ऊतक से, दोस्तों ऊतक से बना हुआ है। तो लीवर साथियों करता क्या है, लीवर आप जानते हैं बॉडी को डिटॉक्स करता है। हमारी किडनी कैसे बनी है, ऊतक से बनी है, क्या करती है, ब्लड को फिल्टर करती है। हमारी बॉडी के सारे अंग, चाहे वो हड्डियां हो, चाहे मांसपेशियां हो, लीवर हो, किडनी हो, हार्ट हो, लंग्स हो, जितनी भी बॉडी के ऑर्गन हैं, सारे ऑर्गन बने होते हैं टिश्यू से। और टिश्यू हमारी बॉडी के अंदर सारे कार्य करते हैं। मतलब क्या दोस्तों, हड्डियां हैं चलते फिरते हैं, मांसपेशियां हैं तो बॉडी को अपर्चर मिलता है, किडनी है तो ब्लड को फिल्टर कर रही है, लीवर दोस्तों बॉडी के जहर को नष्ट कर रहा है, फेफड़ा सांस ले रहा है, हार्ट ब्लड को पंप कर रहा है। तो मतलब सभी जो अंग हैं, सारे अंग ऊतक से बने हैं और ऊतक कोशिकाओं से बना है और सारे अंगों से ही क्रिया होती है, कार्य होता है। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारी बॉडी की फंक्शनल यूनिट होती है ना, वो सेल होती है। सेल से ही बॉडी के अंदर हर काम हो रहा है। इसके बाद देखो, कह रहा है कि कोशिकाएं हमारे शरीर की रचनात्मक इकाई होती है। साथियों कैसे होती हैं, अगर इनकी बात करूं मैं तो smallest cell of human body ये होती है स्पर्म सेल। तो उसके बाद ये होती है स्पर्म सेल, ये smallest cell of human body है, स्पर्म सेल दोस्तों। और इसके बाद देखिए लार्जेस्ट सेल, कहते हैं largest cell of human body, ये होती है ओवा, फीमेल का ओवा, ये सबसे बड़ी कोशिका होती है। जब ये दोनों सेल मिलती हैं, देखो दोस्तों होता क्या है कि साथियों, होता क्या है, after the meeting male and female, दोस्तों क्या होता है, मेल और फीमेल के मिलने से, क्लियर, जो मेल का शुक्राणु होता है वो फीमेल के सेक्सुअल ऑर्गन में जब दोस्तों एंटर करता है तो शुक्राणु पहुंचता है कहां पर, स्पर्म पहुंचता है फैलोपियन ट्यूब में, और वहां फीमेल के ओवरी से ओवा निकल रहा है, वह आता है फैलोपियन ट्यूब में। तो स्पर्म और ओवा दोनों मिलते हैं कहां पर, फैलोपियन ट्यूब में, और दोनों में होता है फर्टिलाइजेशन दोस्तों। क्या होता है, दोनों में होता है फर्टिलाइजेशन दोस्तों, ओके, दोनों में होता है फर्टिलाइजेशन। और इसके बाद क्या बनता है, जाइगोट बनता है।
जाइगोट। और यही जाइगोट डेवलप करेगा और डेवलप करके एम्ब्रियो बन जाता है साथ, एम्ब्रियो मतलब भ्रूण बन जाता है। साथ ही यही जाइगोट डेवलप करके एम्ब्रियो बन जाता है और साथियों यही जो एम्ब्रियो होता है बाद में एक चाइल्ड, एक बेबी बनता है, बाद में एक बड़ा बालक बन जाता है। तो हम कह सकते हैं कि एक नई जो शरीर बन रही है ना, एक नई शरीर की रचना जो हो रही है वह दोस्तों कोशिकाओं से हो रही है। तो एक नए शरीर का जो निर्माण है वह भी कोशिकाओं से हो रहा है। संभवतः ये पॉइंट आपको समझ में आ चुका होगा। तो सबसे छोटी कोशिका स्पर्म सेल, सबसे बड़ी कोशिका ओवम सेल, दोनों मिलती हैं फैलोपियन ट्यूब में, होता है फर्टिलाइजेशन, बनता है जाइगोट, जाइगोट डेवलप होकर बनता है एम्ब्रियो, और एम्ब्रियो फिर चाइल्ड के रूप में, बेबी के रूप में दोस्तों फिर पैदा होता है। तो ऐसे एक नया शरीर कैसे बन जा रहा है? कोशिकाओं से बन जा रहा है। इसलिए कहते हैं कोशिकाएं क्या है? रचनात्मक और कार्यात्मक दोस्तों इकाई होती है। इसके बाद देखिए कोशिकाओं की खोज के बारे में बात करते हैं कि सबसे पहले कोशिकाओं की खोज किसने की थी। देखो 1665 की बात है, 1665 ईस्वी में रॉबर्ट हुक साहब ने, रॉबर्ट हुक साहब दोस्तों क्या कर रहे हैं, रॉबर्ट हुक दोस्तों एक वैज्ञानिक थे। रॉबर्ट हुक साहब ने क्या किया, इन्होंने कोशिकाओं की सबसे दोस्तों पहले खोज की थी। तो सबसे पहले कोशिका की जो खोज है ना, ये रॉबर्ट हुक साहब ने की थी। और साथियों कहां पर की थी कोशिकाओं की दोस्तों खोज की इन्होंने सबसे पहले लकड़ी के कार्क के अंदर, लकड़ी के कार्क में लकड़ी होती है, लकड़ी के कार्क के अंदर, तो लकड़ी के कार्क की स्लाइड को छीला और लकड़ी के कार्क में सबसे पहले 1665 में रॉबर्ट हुक ने स्वनिर्मित मतलब अपने द्वारा बनाए गए माइक्रोस्कोप में देखा तो इनको मधुमक्खी के छत्ते जैसी कुछ ऐसी रचनाएं प्राप्त होती हैं। और साथियों इन्हीं रचनाओं को इन स, इन साहब ने दोस्तों क्या कहा, इन्होंने इसको कोसा नाम दिया। दोस्तों इसको कोसा नाम दिया था यहां पर। ओके दोस्तों, लेकिन दोस्तों इनका जो वर्णन था इसकी, इसका ना कोशिकाओं का, ये वर्णन किया था माइक्रोग्राफिया नामक किताब में, बट ये एक मृत कोशिका थी, एक डेड सेल थी, इसलिए इस पर बहुत ध्यान नहीं दिया गया। सबसे दोस्तों पहले पूछते कि जीवित कोशिका किसने खोजी थी, तो जीवाणुओं के खोजकर्ता फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी ये है एंटोनी वॉन लीवेनहॉक। तो एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने क्या किया, सबसे पहले लिविंग सेल को फाइंड किया। कहां फाइंड किया? दांत की खुरचुनी के अंदर और सड़ी हुई प्याज के अंदर। सड़ी हुई प्याज और दांत की खुरचुनी में प्राप्त जीवाणु से सबसे पहले जीवित कोशिका खोजी थी एंटोनी वॉन लीवेनहॉक साहब ने। साथ ही इसके बाद देखिए आप सभी लोग दोस्तों यहां पर कोशिका सिद्धांत आता है। मतलब सिद्धांत का मतलब होता है कुछ ऐसी बातें जो हमेशा लागू रहें, जो हमेशा मानी जाएं, जिनमें कोई परिवर्तन नहीं देख दोस्तों नहीं होता है, उसको हम कहते हैं सिद्धांत। तो यहाँ जो कोशिका सिद्धांत है, ये कोशिका सिद्धांत आया था दो वैज्ञानिकों की तरफ से। एक वैज्ञानिक का नाम था स्लाइडेन, जो कि बहुत बड़े प्लांट साइंटिस्ट थे, स्लाइडेन थे, और एक थे स्वान, जो बहुत बड़े एनिमल साइंटिस्ट थे। तो एक थे बॉटनिस्ट और एक थे जूलॉजिस्ट। हुआ क्या, इन दोनों वैज्ञानिकों ने, इन दोनों वैज्ञानिकों ने अपना अध्ययन एक साथ शुरू किया। एक पौधे के ऊपर रिसर्च कर रहे थे और एक जंतु के ऊपर। तो पौधे के ऊपर जब रिसर्च करते हुए स्लाइडेन ने पाया कि भाई जितने भी पौधे हैं सभी पौधों का निर्माण कोशिकाओं से हो रहा है, और वही पाया जो है यहाँ पर स्वान साहब ने। स्वान ने देखा कि सभी जंतुओं का निर्माण कोशिकाओं से हो रहा है। तो कहीं न कहीं इन दोनों की थ्योरी काफी आपस में मेल खा रही थी। तो स्लाइडेन और स्वान ने बताया कि जितने भी सजीव हैं सभी सजीवों के शरीर का निर्माण, जितनी लिविंग लिविंग ऑर्गेनिज्म है, सबकी बॉडी जो है छोटी-छोटी असंख्य कोशिकाओं से हुई है। यानी कि अगर कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है, कोई सजीव है, तो उसकी बॉडी में कोशिकाएं हैं। इस बात की पुष्टि की गई और इसको सार्वभौमिक सत्य माना गया और कहा गया कि जिसमें एक कोशिका होगी वह एक कोशिकी है, जिसमें बहुकोशिका मतलब जिसमें बहुत कोशिका होंगी वह मल्टीसेलुलर है। तो एक कोशिकी को कहा गया यूनिसेलुलर और जिसमें बहुत कोशिका उसको बोला गया मल्टीसेलुलर। तो इस प्रकार से खोज हुई थी कोशिका सिद्धांत। तो यहां देखो, जैसे अगर मैं बात करूं आप सभी से यूनिसेलुलर की, तो यहां पर अमीबा है, यूग्लिना है, पैरामीशियम है, माइकोप्लाज्मा है, बैक्टीरिया है, ये सभी आते हैं एक कोशिकी में यूनिसेलुलर दोस्तों। इसके बाद कहते हैं मल्टीसेलुलर। कवक है, पौधे हैं, जंतु हैं, इन सब में बहुकोशिकाएं होती हैं, इनको हम बोलते हैं बहुकोशिकी, इनको हम कहते हैं मल्टीसेलुलर। ठीक है, तो ये कहा गया सभी सजीवों के शरीर का निर्माण कोशिकाओं द्वारा होता है। कोशिकाएं एक या एक से अधिक हो सकती हैं। और दोस्तों यहां पर यह पुष्टि हुई कि अगर सजीव है तो उसमें कोशिका होगी ही होगी, लेकिन सभी सजीवों के शरीर का निर्माण कोशिकाओं से होता है। साथियों ये जो लाइन है ना, ये लाइन के लिए एक्सेप्शन क्या पता है? वायरस। वायरस अपवाद है दोस्तों। वायरस अपवाद क्यों है? क्योंकि जो वायरस होता है ये जो है सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी है, connecting link between living and non living. यह जो है ना तो सजीव ना तो निर्जीव, और सजीव भी है निर्जीव भी है। अगर ये जीवित किसी लिविंग होस्ट में रहेगा तो लिविंग का कैरेक्टर शो करता है, और अगर किसी नॉन लिविंग होस्ट की बॉडी में रहेगा तो वहां नॉन लिविंग कैरेक्टर को शो करेगा वायरस। बट यहां पर एक समझने वाली बात दोस्तों और है इस वायरस के बारे में, वो क्या है साथियों? वायरस के बारे में हम ये कहते हैं कि जो वायरस है इसके अंदर कोशिका नहीं होती। तो ये तो ए सेलुलर है ना, इसके अंदर कोई कोशिका नहीं है। अगर इसके अंदर कोशिका नहीं है तो आखिर जीवित कैसे है?
तो इस वायरस पर यह सिद्धांत काम नहीं करता दोस्तों, इस चीज का आप विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। दोस्तों इसके बाद देखिए, आइए हम बात करेंगे यहाँ पर कोशिकाओं के बारे में, जैसे प्लांट सेल और एनिमल सेल। दोस्तों दोनों सेल अलग-अलग होती हैं, प्लांट सेल अलग होती है साथियों, एनिमल सेल दोस्तों अलग होती है। तो यहाँ पर कहेंगे स्ट्रक्चर ऑफ सेल। साथियों अगर हम यहाँ पर बात करें आप सभी से स्ट्रक्चर ऑफ सेल की, तो सेल का एक शानदार स्ट्रक्चर बनाऊंगा और उसी पर हम लोग डिस्कशन अपना शुरू करेंगे। तो structure of cell, structure of cell और स्ट्रक्चर ऑफ सेल को पढ़ने से पहले यहां पर कुछ बातें हम लोग और भी कर लेते हैं जो काफी जरूरी हैं आपसे करना दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट हैं। जैसे कि यहां पर एक पॉइंट बनता है दोस्तों, पॉइंट ये बनता है कि largest cell, cell, smallest cell और लॉन्गेस्ट सेल। बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज रहते हैं। स्मॉल, लॉन्ग, लार्जेस्ट सेल और स्मॉलेस्ट सेल, और यहां पर दिया हुआ है लॉन्गेस्ट सेल। तो अगर देखो हम लोग इस पर विचार विमर्श करें तो यहां पर समझिए आप लोग, यह दोस्तों क्या होता है, ऑस्ट्रिच एग, जो शुतुरमुर्ग का अंडा होता है ना, ऑस्ट्रिच एग, एग, ये सेल्स बहुत बहुत बड़ी होती हैं। जैसे कि ये सेल होती हैं लगभग चार चार मीटर लंबी। दोस्तों इसके बाद देखिए स्मॉलेस्ट सेल, तो ये होता है mycoplasma gallisepticum, mycoplasma plasma gallisepticum, ये इसकी सेल बहुत छोटी होती है, ठीक है। और आगे लॉन्गेस्ट सेल, तो ये होती है नर्व सेल, नर्व सेल जो तंत्रिका कोशिकाएं होती हैं, ये जो है नर्व सेल सबसे लंबी कोशिकाएं होती है। बट यहां पर कुछ क्वेश्चन और डिफरेंट बन रहा है, कहेंगे largest cell in human, largest cell in human मतलब, अ, हमारे अंदर सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होगी। तो साथियों यहां पर देखिए आप बोल सकते हैं लार्जेस्ट सेल इन ह्यूमन, तो दोस्तों ये देखिए होती है आपकी ओवम सेल फीमेल के अंदर। और इसके बाद स्मॉलेस्ट सेल इन ह्यूमन, सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है, तो स्मॉलेस्ट सेल इन ह्यूमन, तो ये होती है आपकी स्पर्म, स्पर्म सेल, स्पर्म सेल होती है, ये सबसे छोटी कोशिका होती है।
अब हम आएंगे दोस्तों, यहां पर देखिए साथियों, यहां पर देखिए नॉन डिविजिबल सेल कौन सी है। नॉन डिविजिबल सेल मतलब ऐसी कोशिका जिसमें जिसमें कोई विभाजन नहीं होता है, नॉन डिविजिबल सेल। ओके, तो इसके बाद देखिए मैक्सिमम डिविजिबल सेल। अगर यहां पर नॉन डिविजिबल सेल की बात करी जाए तो यह होती है नर्व सेल। ये ऐसी कोशिकाएं हैं एक बार नष्ट होने के बाद दोबारा नहीं बनती हैं। और मैक्स डिविजिबल सेल जो मैक्सिमम बनती हैं उनको हम दोस्तों क्या कहते हैं, उनको हम नाम देते हैं, उनको हम कहते हैं आपकी लीवर सेल। और लीवर सेल कौन सी, जिसको हम बोलते हैं हिपैटिक सेल, हिपैटिक सेल दोस्तों ये होती है। ओके, आगे अब यहां पर बात दोस्त करेंगे हम लोग सेल के स्ट्रक्चर के बारे में। देखिए अगर सेल के दोस्तों स्ट्रक्चर के बारे में बात करें यहां पर, तो इस चीज को आप ध्यान से समझिए। जैसे कहते हैं स्ट्रक्चर ऑफ सेल, तो प्लांट सेल और एनिमल सेल दोनों अलग-अलग सेल होती हैं। साथियों अगर हम प्लांट सेल की बात करें तो प्लांट सेल देखिए कुछ इस प्रकार की होती है। इसको आप ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं प्लांट सेल को, है ना, आप बहुत आसानी से इसको ड्रॉ कर सकते हैं। और साथ ही देखिए ऐसे ही होती है एनिमल सेल। देखिए ये प्लांट सेल हो गई है और ये बहुत आसानी से आप इसको बना सकते हो प्लांट सेल को। और यहाँ देखें आप ऐसे इस तरह से, और एक किनारे इसके आप बॉर्डर लगा दीजिए, बन जाएगी आपकी प्लांट सेल। तो दोस्तों ये बन गई आपकी प्लांट सेल। और देखिए ऐसे ही हमारी जो एनिमल सेल होती है उसके कोई बॉर्डर नहीं होता है। ये देखो, देखो ये हो गई हमारी एनिमल सेल। देखो साथियों हम जानते हैं कि हमारे घरों में कोई न कोई मुखिया होता है। जैसे हमारे घर में साथियों मुखिया होता है ना, वैसे इन सेल्स के अंदर भी मुखिया होता है। इन कोशिकाओं का जो मुखिया है उसको केंद्रक कहते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे घर में जो मुखिया होता है साथियों क्या होता है, वह होता है मालिक। हमारे घर में जो पेरेंट्स हमारे हैं वह मुखिया होते हैं। तो घर में जितने भी आवश्यक काम हैं दोस्तों सारे काम दोस्तों कौन करता है, मुखिया करते हैं। तो दोस्तों ठीक देखिए इसी प्रकार से जो हमारी कोशिकाएं होती हैं दोस्तों, हमारी कोशिकाओं में दोस्तों मुखिया होता है। और साथियों मुखिया कौन है, तो वह होता है केंद्रक। दोस्तों हमारी बॉडी में जितना फ़ंक्शन हो रहा है, हमारी बॉडी के अंदर जितने दोस्तों कार्य हो रहे हैं, सारे जो फ़ंक्शन होते हैं वो फ़ंक्शन कौन करता है? तो दोस्तों वो फ़ंक्शन करता है न्यूक्लियस। तो जिस प्रकार से घर में मुखिया है ना, उसी प्रकार से न्यूक्लियस को भी हम क्या कहेंगे भाई, इसको दोस्तों हम मुखिया कहते हैं। किसका? सजीव, किसका? कोशिकाओं का। तो मतलब कोशिकाओं का मालिक या कोशिकाओं का जो मुखिया है ना, वो क्या होगा? वह केंद्रक होता है दोस्तों। देखो यहाँ पर साथियों, इसको ध्यान से आप देखें, जो केंद्रक होता है वो जस्ट कोशिकाओं के, साथियों अगर बात करें हम लोग केंद्रक के बारे में, तो देखिए अगर यहाँ पर विचार किया जाए इसके बारे में, तो यहाँ पर ध्यान से आप देखिए कि केंद्रक कहाँ पर है, तो ये कोशिकाओं के जस्ट मध्य में होता है साथियों। देखिए इसको हम कहते हैं न्यूक्लियस। दोस्तों न्यूक्लियस क्या होता है? ये कोशिकाओं का मालिक है, क्योंकि कोशिका के अंदर होने वाले सारे फ़ंक्शन यही डायरेक्ट करता है, इसी की मर्ज़ी से कोई कोशिका में कार्य हो सकता है। और इसके बाद दोस्तों देखिए आगे होती है कोशिका भित्ति, सेल वॉल। दोस्तों ये ये होती है सेल वॉल। जो सेल वॉल होती है ये सेल के चारों तरफ़ फैली हुई होती है और यह सेल की सुरक्षा करती है। क्योंकि देखो अब यहाँ जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस सेल के मध्य में होता है, तो इसको हम कहते हैं सेंट्रल रूम ऑफ़ सेल, क्योंकि केंद्रक से ही, न्यूक्लियस से ही सेल के अंदर होने वाले सारे कार्य होते हैं, इसीलिए सेल को दोस्तों, इसलिए हम जो न्यूक्लियस है उसको कोशिका का मस्तिष्क या कोशिका का मालिक भी बोल देते हैं। देखो तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा जो केंद्रक है ना, इसको हम क्या बोलेंगे? सेंट्रल रूम ऑफ़ सेल। इसी को हम बोलते हैं कोशिका का मस्तिष्क, इसको हम कहते हैं कोशिका का सीपीयू, क्योंकि हमारी सेल संपन्न होने वाला हर कार्य, इवन सेल डिवीज़न भी, जो कोशिका में विभाजन होता है, एक पुरानी कोशिकाओं से नई कोशिकाएँ बनती हैं। दोस्तों यह जो है साथियों, यह जो कार्य है ना, ये केंद्रक करवाता है। और जानते रहना, सबसे पहले रुडोल्फ विर्चो ने कहा था कि ओमनी सेलुला ई सेलुला, मतलब पुरानी कोशिकाओं से नई कोशिकाएँ बनती हैं, ये कहा सबसे पहले रुडोल्फ विर्चो ने 1955 में, सॉरी 1855 कहा था, 1855 में। तो केंद्रक जो है कोशिकाओं के बिल्कुल मध्य रहता है, कोशिकाओं की सुरक्षा करता है और दोस्तों कोशिकाओं के अंदर, कोशिकाओं के अंदर कोशिका विभाजन करवाता है और हर कार्य केंद्रक की मर्ज़ी से हो, हो पाता है। केंद्रक की खोज किया था रॉबर्ट ब्राउन साहब ने। दोस्तों इसके बाद देखिए आगे दोस्तों क्या, आगे सेल वॉल है। तो सेल वॉल केवल प्लांट सेल में होती है, एनिमल सेल दोस्तों नहीं होगी। तो सेल वॉल केवल प्लांट सेल में होगी, एनिमल सेल के अंदर नहीं होती है। और जो सेल वॉल होती है ना, ये कोशिका को टूटने फूटने से रोकती है। और यहाँ देखो अगर बात हम करें ना कि क्या डिफरेंट होता है प्लांट सेल और दोस्तों एनिमल सेल में, तो यहाँ बस ये बात ध्यान देना आप लोग, जैसे क्या है सेल वॉल, सेल वॉल और प्लास्टिड, प्लास्टिड साथियों केवल कहाँ, केवल प्लांट सेल में होती हैं, प्लांट सेल में। दोस्तों इसके बाद कहेंगे सेंट्रोसोम, सेंट्रोसोम, सेंट्रोसोम और लाइसोसोम। साथियों सेंट्रोसोम, प्लास्टिड और cell wall, plastid and cell wall ये कहां पर है, ये जो है प्लांट सेल में होंगी, है ना। डिफरेंट देखो पूछता है प्लांट सेल में। और बाकी देखो यहां पर ध्यान देना, सेंट्रोसोम और लाइसोसोम, सेंट्रोसोम और लाइसोसोम ये दोनों होती हैं एनिमल सेल में। दोस्तों कहाँ होती हैं, एनिमल सेल के अंदर होती है, एनिमल सेल के अंदर। आइए बात करते हैं। तो देखिए वापस आती है, वापस जो है आते हैं। देखिए साथी वापस दोस्तों क्या होता है कि कोशिका भित्ति हो चुकी है। इसके बाद देखें सभी लोग दोस्तों, इसके बाद देखें सभी लोग दोस्तों, होता यह है कि साथियों जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के बाद केंद्रक के बाद सेल वॉल हो गया। और साथियों सेल वॉल के बाद अगर आगे देखा जाए तो एक होती है कोशिका झिल्ली, जो दोनों कोशिकाओं में होती है, इसको हम कहते हैं सेल मेम्ब्रेन, इसको हम कहेंगे सेल मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली। तो कोशिका झिल्ली एक ऐसा पदार्थ है ना जो हमारे घरों में द्वारपाल जैसा काम करता है। जो द्वारपाल होता है, द्वारपाल की मर्जी से ही कोई पदार्थ हमारे घर में आ सकता है या हमारे घर से बाहर जा सकता है। जैसे कस्टम इंस्पेक्टर होता है, बिना कस्टम इंस्पेक्टर की मर्जी से कोई व्यक्ति से इंडिया में, इंडिया से विदेश में नहीं जा आ सकता। दोस्तों वैसे ही ये होती है हमारी सेल मेम्ब्रेन, तो इसको हम कहते हैं कोशिका का कस्टम इंस्पेक्टर या कोशिका का द्वारपाल दोस्तों कहते हैं। आगे देखिए, जब साथियों हम लोग अपने घर में रहते हैं तो साथियों हमारे घरों में हमको ऊर्जा कहाँ से मिलती है, भोजन से मिलती है। ठीक ऐसे ही माइटोकॉन्ड्रिया हमारी सेल में एक ऐसा सेल ऑर्गेनेल्स है, जो कि जिसके अंदर ग्लूकोज और ऑक्सीजन के ऑक्सीडेशन से एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के रूप में ऊर्जा बनती है और उसी ऊर्जा का उपयोग हमारी बॉडी का सारे अंग करते हैं। तो यहाँ माइटोकॉन्ड्रिया को हम पावर हाउस ऑफ़ सेल दोस्तों कहेंगे। क्या बोलेंगे? इसको हम कहेंगे पावर हाउस ऑफ़ सेल, ऊर्जा गृह कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद देखिए जो अगला ऑर्गेनेल्स होता है हमारा सेल ऑर्गेनेल्स, तो दोस्तों आगे हमारा क्या दोस्तों, आगे राइबोसोम है। जो राइबोसोम होता है यह प्रोटीन को इकट्ठा करता है, प्रोटीन के निर्माण साथियों हेल्प करता है। तो राइबोसोम क्या है? राइबोसोम आरएनए और प्रोटीन से बना हुआ होता है। यह प्रोटीन के निर्माण में, प्रोटीन के सिंथेसिस में सहायता करता है और राइबोसोम के अंदर लगभग सत्तर परसेंट प्रोटीन का संचय रहता है। तो राइबोसोम को हम कहते हैं प्रोटीन की फैक्ट्री। दोस्तों किसको बोलते हैं? राइबोसोम को। तो राइबोसोम को हमने दोस्तों क्या कहा है? प्रोटीन की फैक्ट्री नाम दिया है, क्योंकि क्योंकि यही जो है प्रोटीन के सिंथेसिस करता है। दोस्तों इसको हम कहते हैं प्रोटीन की फैक्ट्री। अब इसके बाद देख लीजिए आगे, आगे इस राइबोसोम की हेल्प के लिए होता है यहां पर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको हम कहते हैं अंतःप्रद्रव्यी जालिका। जैसे हमारी जैस, तो जैसे हमारी बॉडी के अंदर कंकाल तंत्र है और कंकाल तंत्र के कारण ही हम सभी लोग स्थिर हैं, अच्छे से खड़े हैं, ठीक उसी प्रकार से हमारी बॉडी के अंदर साथियों, हमारे शरीर के अंदर, हमारी कोशिकाओं के अंदर ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है जो कोशिकाओं को सहारा प्रदान करती है, टूटने दोस्तों कोशिकाओं को टूटने फूटने से रोकती है। तो हम जो है अंतःप्रद्रव्यी जालिका यानी कि इस इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को हम सेल का, कोशिका का हम कंकाल कहते हैं। दोस्तों देखिए कोशिका में कंकाल कौन है? यह दोस्तों होती है अंतःप्रद्रव्यी जालिका। साथियों आगे देखिए बढ़ेंगे, आगे है प्लास्टिड। जो प्लास्टिड है ये सबसे बड़ा सेल ऑर्गेनेल्स है, सबसे बड़ा लार्जेस्ट लार्जेस्ट सेल ऑर्गेनेल्स, ये नाम इसका प्लास्टिड, इसको हम कहते हैं लवक। अगर लवक की बात करें, लवक केवल प्लांट सेल में होता है, तीन प्रकार का। एक होता है क्लोरोप्लास्ट जो कि हरे रंग का लवक होता है, और एक होता है दोस्तों एक होता है क्रोमोप्लास्ट जो रंगीन लवक होता है, और एक होता है प्लास्ट जो कि रंगहीन होता है। तो जो हरित लवक है क्लोरोप्लास्ट, ये पौधे के हरे भाग में होता है और क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल होती है और क्लोरोफिल की हेल्प से ही पौधों का भोजन बनता है। तो प्लास्टिड को हम किचन ऑफ प्लांट सेल कह देते हैं। क्रोमोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट मतलब वर्णी लवक, रंगीन लवक, इससे फल फूल में विभिन्न प्रकार के रंग आते हैं, जैसे टमाटर का लाल रंग, हल्दी का पीला रंग। एक होता है ल्यूकोप्लास्ट, ये ऐसे स्थान पर होता है जहां पर कोई रंग नहीं होता साथियों, तो इसको हम कहते हैं ल्यूकोप्लास्ट। दोस्तों इसके बाद दोस्तों देखिए, तो दोस्तों आगे देखिए क्या आगे होती है, जिसको हम कहते हैं दोस्तों इसको हम कहते हैं वैक्यूल। ये पानी को सोखती है, वाटर को दोस्तों एब्जॉर्ब करती है, इसको हम कहते हैं वैक्यूल। दोस्तों इसके बाद देखिए आगे दोस्तों, आगे होता है लाइसोसोम।
लाइसोसोम कहाँ दोस्तों? लाइसोसोम केवल और केवल, लाइसोसोम केवल और केवल एनिमल सेल में होता है। इसके अंदर कुछ जल अपघटनी अम्लीय एंजाइम होते हैं जो कि जो कि कोशिका के अंदर बेकार पदार्थों का पाचन करते हैं। ओके दोस्तों, तो कोशिका में बेकार पदार्थों का पाचन करते हैं लाइसोसोम, इसलिए इसको हम पाचन की थैली कहते हैं। जब लाइसोसोम को पचाने के लिए कुछ नहीं मिलता है ना, तो लाइसोसोम का जब एंजाइम बाहर निकलते हैं दोस्तों, ये खुद को नष्ट करता है, तो इसको हम पाचन की थैली, इसको हम सुसाइड बैग भी कहते हैं। जब लाइसोसोम खुद को नष्ट करता है तो खुद के साथ साथ पूरी सेल को भी नष्ट कर देता है, इसको हम एटम बॉम्ब भी कह देते हैं दोस्तों। इसके बाद देखें साथियों, इसके बाद आता है गाल्जी बॉडी। दोस्तों गाल्जी बॉडी पूरी सेल के ऑर्गेनेल्स को उनके उनके स्थान पर व्यवस्थित करता है। तो साथियों इसको हम दोस्तों क्या कहेंगे? दोस्तों इसको हम कहते हैं गाल्जी बॉडी ट्रैफिक पुलिस, क्योंकि जो है पूरी सेल के अंदर सेल के परिवहन को कंट्रोल करता है। दोस्तों इसको हम ट्रैफिक पुलिस कहते हैं। ये सभी कोशिकी अंगों को उनके स्थान पर साथियों व्यवस्थित करता है, तो इसको हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसको हम कहते हैं कोशिका का सेक्रेटरी। दोस्तों यानी कि इसको हम कहते हैं कोशिका में सचिव। Traffic police of cell and secretary of cell कौन है? यह है गाल्जी बॉडी। तो ये सारे क्वेश्चन आ सकते हैं आपकी सेल से। सो, आज इतना ही पढ़ेंगे, मिलेंगे बहुत जल्दी, डिस्कस करेंगे एक नया टॉपिक। आप सभी को धन्यवाद।